Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये दो रंग की बहुत ही इजी सी डिज़ाइन लेके आई हूँ। बहुत आसानी से बन जाती है ये डिज़ाइन। राइट साइड है देखिए इस पैटर्न का और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो आप अपने मनपसंद किसी भी दो कलर में इसको बना सकती हैं। बच्चों के स्वेटर में ये बहुत अच्छा लगेगा। आप इसको फ्रॉक में डालिए, कैप में डालिए या आप कार्डिगन जैकेट में भी डाल सकती हैं। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सिक्स के मल्टीपल फंदे चाहिए। Six plus six plus six plus five extra हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने six plus six plus six plus five करके टोटल ट्वेंटी थ्री फंदे ले लिए हैं इस पैटर्न को बनाने के लिए। राइट साइड से हम स्टार्ट करेंगे बनाना। हमने दूसरा कलर भी इसमें ऐड कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए स्टार्ट करेंगे हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक जो बेस कलर हमारा और छठवां फंदा हम अपने दूसरे कलर से बनाएंगे। तो यही हमारा पैटर्न है, इसी को रिपीट करेंगे। वाइट लगाया है मैंने तो पांच फंदे वाइट से और एक फंदे मैंने डार्क कलर से बनाया है। इन्हीं छह फंदों को रिपीट करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और फिर छठवां फंदा हम डार्क कलर से करेंगे। छः सिलाइयों में हमारा ये पैटर्न बन के तैयार हो जाएगा और ये पैटर्न हमारा राइट और रॉन्ग दोनों तरफ से बनेगा। तो एक बार फिर से देखिए, इसको रिपीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छठवां फंदा हम डार्क कलर से करेंगे। लास्ट में देखिए हमारे पांच फंदे बचे, स्टार्टिंग में भी हमारे पांच हैं। इसके बाद जो एक्स्ट्रा हमने पांच लिया है वो ये फंदे हैं, तो इनको हम वाइट से बना लेंगे। तो यहाँ पे दूसरा धागा मैंने फंसा लिया है क्योंकि इसके बाद हमको रॉन्ग साइड से ये जो हमने एक एक डार्क कलर से बनाया है इसके बाद और इसके पहले का तीन फंदा टोटल लेके हम डार्क कलर से बनाएंगे और बीच का तीन फंदा हमारा वाइट से बनेगा। तो पहला फंदा उतार लेंगे और एक, दो, तीन और टोटल चार फंदे मैंने बना लिए हैं, यानी कि ये हमारा एज स्टिच। अब ये तीन वाइट हो गया और तीन हमारा डार्क कलर हो जाएगा इस तरीके से। अब इन्हीं छह फंदों को हम रिपीट करेंगे तो तीन वाइट, तीन डार्क, एक, दो, तीन, तीन वाइट, तीन डार्क।
तीन वाइट लास्ट में और एज स्टिच हमारा उल्टा वाइट कलर से। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये पैटर्न है। सेकेंड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो हम फ़र्स्ट रो की तरह बनाएँगे। तो पहला फंदा हमने उतार लिया। अब इसके बाद देखिए अगर यहाँ से आप काउंट करिए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच हमने वाइट बनाए और एक फंदा हम डार्क कलर से बनाएँगे इस तरीके से। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच हम वाइट से बनाएँगे और एक फंदा डार्क से बनाएँगे। जो हमने एक किया था रॉन्ग साइड से हमने इसको तीन किया और अब राइट साइड से फिर से ये बीच वाला फंदा इसमें बनेगा तो ये एक हो जाएगा, यानी एक तीन एक करके हमारा ये पैटर्न बनेगा। ये देखिए पांच वाइट, एक डार्क, लास्ट में पांच वाइट। तो यहाँ पे हम देखिए ये तीन फंदे के बाद इस धागे को इस तरह से यहाँ फंसा लेंगे, क्योंकि अगली जो हमारी ये डिजाइन है वो रॉन्ग साइड से रॉन्ग साइड से स्टार्ट होगी और सेम इसी पैटर्न को हमने रिपीट करना है। तो जो हमने ये सीधे से स्टार्ट किया था पाँच और एक, वही अब हम रॉन्ग साइड से स्टार्ट करेंगे। तो रॉन्ग साइड से जब हमारा ये स्टार्ट होगा तो स्टार्टिंग में देखिए पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, एक वाइट बनाएंगे और यहाँ पे हम एक ये डार्क बनाएंगे। अब इसके बाद हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए पांच वाइट बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच वाइट और एक ये डार्क। यही छह फंदा फिर से रिपीट करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच वाइट, एक डार्क, एक, दो, तीन, चार, पाँच वाइट, एक डार्क और लास्ट में देखिए दो फंदे हमारे वाइट बचे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे स्टार्टिंग में भी हमने दो वाइट रखा था, लास्ट में भी यहाँ पे दो वाइट आया है इस तरह से। अब पहला फंदा उतारेंगे और यहाँ पे अब इस तरीके से हम इसको तीन फंदा, एक, दो, तीन फंदा डार्क करेंगे और तीन फंदा वाइट से, एक, दो, तीन। देखिए इन्हीं छह फंदों को हम रिपीट करेंगे तो तीन डार्क कलर और तीन वाइट।
तीन डार्क कलर, तीन वाइट, लास्ट में तीन डार्क कलर और लास्ट का ये एक वाइट। देखिए जो स्टार्टिंग में रहेगा वही फंदा लास्ट में भी आना चाहिए, तो हमारी ये डिजाइन अच्छे से सेट है। ये देखिए अब सिक्स्थ रो यानी कि रॉन्ग साइड से फाइनल रो जो इस डिजाइन का है, तो यहाँ पे देखिए दो सल दो फंदे वाइट से और एक हम डार्क से बनाएंगे। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे हमने वाइट से बनाए, एक डार्क से, एक, दो, तीन, चार, पाँच वाइट से, एक डार्क से, एक, दो, तीन, चार, पाँच वाइट से, एक डार्क से और लास्ट में एक, दो। तो यही है देखिए छः सिलाई का हमारा पैटर्न, इसी को हम रिपीट करते जाएंगे तो इस तरह से हमारा प्रोजेक्ट बनके तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। यदि आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अभी तक यदि मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।